सो गाइस, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। hostel warden की जो लोग तैयारी कर रहे हैं या फिर एसआई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, जिसका एग्जाम कब है, छः नंबर को है, ठीक है, यानी कि सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं, प्लाटून कमांडर की, उनमें कंप्यूटर के प्रश्न पूछे जाते हैं। जो लोग तैयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज हम 50 क्वेश्चन देखेंगे, कंप्यूटर के 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि प्रत्येक एग्जाम में यानी कि हर बार एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। जो लोग सीरियस होना चाहते हैं तो सीरियस हो जाएं, क्योंकि देखिए एसआई का जो एग्जाम होने वाला है छः नवंबर को होगा, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ डेली क्लासेस कराया जा रहा है। अगर अभी तक वीडियो को नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिएगा, लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यह प्रश्न कंप्यूटर के 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको कराया जाएगा। अति महत्वपूर्ण प्रश्न, वन लाइनर का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, जो कि विगत वर्षों से पूछा गया है। तो इसको एक बार रीडिंग कर लें, परीक्षा में जाने से पहले एक बार 50 क्वेश्चन को अच्छे से रीडिंग कर लेना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका कि आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है। तो आप सभी को मालूम है कि आधुनिक कंप्यूटर का जनक एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एलन ट्यूरिंग को। साथ में दोहराते जाइएगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो में आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा, और जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार क्या करेंगे, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ऐसा ही प्रश्न एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन दूसरा कहता है कि माइक्रो कंप्यूटर की शुरुआत किस पीढ़ी में हुई थी। तो देखिए अब पीढ़ी से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका चतुर्थ पीढ़ी कंप्यूटर आएगा, जो कि माइक्रो प्रोसेसर यानी कि माइक्रो कंप्यूटर की शुरुआत किस पीढ़ी में की है, तो आपका चौथा पीढ़ी है, ठीक है। उसका क्वेश्चन तीसरा है ट्रैक बॉल यानी कि बार कोड रीडर होता है, यानी कि इनपुट डिवाइस होता है। क्वेश्चन चौथा क्या कहता है आपका, क्वेश्चन चौथा है कि कंप्यूटर में मॉडेम किससे जुड़ा होता है। जो कंप्यूटर मॉडेम किससे जुड़ा होता है, टेलीफोन लाइन से जुड़ा होता है। किससे जुड़ा होता है? टेलीफोन लाइन से जुड़ा होता है, ठीक है। यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया क्या? जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा, यहाँ तक क्वेश्चन किसको समझ में नहीं आया है। टोटल आज की क्लास में हम देखने वाले हैं 50 क्वेश्चन, जो कि प्रत्येक एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ जो लोग कंप्यूटर की तैयारी कर रहे हैं तो अभी से जुड़ जाइएगा वीडियो में, ठीक है। क्वेश्चन पांचवा है, कंप्यूटर में पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कौन सा है, तो वो मोजाइक है, ठीक है। मैं देखिए मैं आप सभी को बार बार बोल रहा हूँ, वन लाइनर का क्वेश्चन आप सभी को लेकर आया हूँ। जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं एक बार लाइक कर दीजिएगा डेली क्लासेस के लिए, ठीक है। डेली रात सात बजे यानी कि सात बजे कंप्यूटर की क्लास रहती है। ये पार्ट टू वीडियो है, पार्ट वन वीडियो कल से प्रारंभ कर दीजिए, कल से हमारे यूट्यूब चैनल पर प्रारंभ हो चुकी है नए बैच के साथ, ठीक है। और रात आठ बजे, ठीक है, रात आठ बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर सामान्य ज्ञान की क्लासेस चल रही है, ठीक है। छत्तीसगढ़ जीके की क्लास चल रही है, ठीक है। वहाँ से आपको पचहत्तर नंबर के एग्जाम में पूछे जाने हैं, ठीक है। कितने नंबर के? छत्तीसगढ़ से पचहत्तर नंबर के एग्जाम पूछे जाने हैं। और व्यापम में कम से कम बीस से पंद्रह नंबर के एग्जाम में क्वेश्चन आते ही हैं छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की, ठीक है। तो चलिए इसके बाद स्टार्ट करते हैं। देखिए छठवां क्वेश्चन है आपका कि कंप्यूटर में रिसाइकल बिन में ही इसका मुख्य कार्य होता क्या है, तो ये नष्ट की हुई फाइल को स्टोर करता है। क्या करता है? नष्ट की हुई फाइल को स्टोर करता है। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है आपका, सातवां क्वेश्चन कौन सा है कि कंप्यूटर में एच टी पी यानी कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का पूर्ण रूप होता क्या है, ये है आपका आंसर। तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है। इसके बाद चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि क्वेश्चन में आठवां क्वेश्चन क्या कहता है। तो आपका आठवां क्वेश्चन है कि विंडो यानी कि एक्सपी को विंडो सेवन में बदलने की जो प्रक्रिया होता है उसको अपग्रेड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अपग्रेड कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको डेली क्वेश्चन कराते जाएगा पचास क्वेश्चन, ठीक है, बिल्कुल याद कर लीजिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आने वाला है। वेबसाइट का एड्रेस किसे कहा जाता है? यूआरएल को कहा जाता है। वेबसाइट का जो एड्रेस होता है उसको यूआरएल कहा जाता है। यूआरएल, इसको याद रख लीजिएगा, यूआरएल एग्जाम में आ ही सकता है, ठीक है। एसआई की परीक्षा कब है आपका? छः नंबर को, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, ठीक है, आपके पास बिल्कुल कम समय बचा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन टेन कहता है आपका कि कंप्यूटर को शट डाउन करने के लिए कीबोर्ड पर किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? ये अल्ट प्लस एफ फोर आएगा। क्या आएगा? Alt plus F four. Question eleven है कि ऐसे सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के लिए खतरनाक होता है उसे मालवेयर कहते हैं। एग्जाम में आया हुआ है, 2019 में आया हुआ है, ठीक है। 2019 के व्यापम में क्वेश्चन में पूछा गया है कि ऐसे सॉफ्टवेयर क्वेश्चन, ठीक है, ऐसे सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के लिए खतरनाक होता है उसको मालवेयर कहते हैं, मालवेयर, ठीक है। और आप सभी को पार्ट वन वीडियो में एंटीवायरस से क्वेश्चन में करा दिया हूँ, जो कि दो से तीन नंबर पूछा जाता है, ठीक है। एंटीवायरस से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर में सबसे तेज मेमोरी कौन सी होती है? देखिए मैं आप सभी को बता रहा हूँ, पचास पचास क्वेश्चन डेली कराया जा रहा है। यह पार्ट टू वीडियो है, ठीक है, पार्ट टू वीडियो है। डेली आपको पचास पचास कराया गया, दस दिनों को क्रैश कोर्स चल रहा है, ठीक है। कंप्यूटर के लिए दस दिन का क्रैश कोर्स चल रहा है, यानी कि टोटल पाँच सौ एम सी क्यू आपको कराया जाएगा, ठीक है। अगर जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाएं वीडियो पर और सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए कंप्यूटर में सबसे तेज मेमोरी को क्या कहते हैं? तो रजिस्टर, ठीक है। उसके बाद भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? तो ये आपका सिद्धार्थ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिद्धार्थ, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन में कहता है कि एम एस वर्ड दो हज़ार दस डॉक्यूमेंट का पहला एक्सटेंशन होता क्या है? तो डी ओ सी एक्स, इसको याद कर लीजिएगा, डी ओ सी एक्स, ये एग्जाम में आएगा ही आएगा। इसके बाद है आपका कि कंप्यूटर में, ठीक है, कंप्यूटर में आपका इंटरनेट ब्राउज को लोकेशन पर कनेक्ट करने में किसका प्रयोग किया जाता है? ये आपका यू आर एल का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? यू आर एल का। मैं आप सभी को पहले बताया हूँ, यू आर एल का प्रयोग किया जाए। और यू आर एल का फुल फॉर्म होता क्या है? चलिए बताइए, यू आर एल का फुल फॉर्म होता क्या है? ठीक है, चलिए मैं आप सभी को बता देता हूँ यू आर एल का फुल फॉर्म होता है, इसका मतलब यू का मतलब होता है यूनिफॉर्म, इसका मतलब होता है लोकेटर रिसर्च, और इसका मतलब लोकेटर, यूनिफॉर्म रिसर्च लोकेटर, ठीक है।
असेंबली भाषा में लिखे जाने वाले प्रथम ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या कहा जाता है? इसको यूनिक्स कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन सेवनटीन है, भारत का पहला ऑपरेटिंग सिस्टम बॉस होता है। भारत का जो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम होता है बॉस होता है। हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में बदलने पर प्रोग्राम एक साथ क्या कहता है? कंपाइलर कहता है। ये भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। ये जितने भी आप सभी को क्वेश्चन लेकर आए हो पचास क्वेश्चन, वो कि व्यापम और पीएससी और यूपीएससी में पूछा है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं कि टीसीपी का विकास किसने किया, जो टीपीसी ये वाला टीसीपी जिसका विकास किसने किया, विंट सर्फ एम बॉब काहन ने किया। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है क्या है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। क्या होता है? ट्रांसमीटर कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है, ट्रांस कंट्रोल प्रोटोकॉल, ठीक है। ये थोड़ा मिस्टेक हो जा रहा है ना, इसमें थोड़ा हाइड हो जा रहा है ये वाला, ठीक है, ट्रांसमीटर कंट्रोल प्रोटोकॉल आएगा। इसके बाद देखते हैं H T P M L का पूरा नाम क्या होता है, तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। एम पी जी किस तरह का फाइल को एक्सटेंशन किया जाता है, पटवारी में भी पूछा गया है, ये क्वेश्चन आपका पटवारी में पूछा गया है कि एम पी जी किस तरह के फाइलों को एक्सटेंशन करता है, तो ये वीडियो होता है। एम पी जी का मतलब होता है वीडियो, ठीक है। इंटरनेट पर एक डॉक्यूमेंट को क्या कहते हैं, वेब पेज कहा जाता है। ये एस आई की, सॉरी एक मिनट ना, ये आपका पूछा गया था, आपका पीएससी में पूछा गया था, ठीक है, जो कि आप हाल ही में हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कंप्यूटर पेरीफेरल का तात्पर्य होता क्या है। जो कंप्यूटर है पेरीफेरल का तात्पर्य कंप्यूटर से जोड़ा गया डिवाइस। उसके बाद चौबीसवां प्रश्न है कि एक किलोबाइट के बराबर होता है एक हज़ार चौबीस बाइट। कई लोग क्या करते हैं, एक हज़ार चौबीस बाइट की जगह कुछ और दिया रहता है उसको टिक लगा कर आ जाते हैं, जबकि ये उस ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा में गलत हो जाएगा आपका। देखिए अब मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि व्यापम में आपका, व्यापम में one by four, P S C में one by three minus marking रहता है, लेकिन एसआई की जो परीक्षा होने वाली है उसमें नेगेटिव मार्किंग है ये, ठीक है, उसमें क्या है आपका नेगेटिव मार्किंग है, उसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं दिया गया है, ठीक है। तो ऐसा देखिए आप माइनस मार्किंग नहीं दिया है तो सभी क्वेश्चन को टिक लगा के नहीं आना है, जितने भी सही रहेगा उसको सॉल्व करना है, ठीक है। कई लोग क्या करते हैं ऐसे सबको टिक लगा देते हैं, ऐसे में बाहर हो जाएगा ना एग्जाम से। इसके बाद आपको क्वेश्चन है कि एक उच्च गुणवत्ता वाली कैड में प्रणाली में इस इस्तेमाल ड्राइंग को ऑप्शन के लिए करता है डिजिटल प्लाटर। उसके बाद एक सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टर और अन्य उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कहते हैं, क्या कहते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। उसके बाद एक वर्कशीट का रेंज क्या होता है, सेल का एक समूह होता है। एम एस एक्सेल का कोई फार्मूला किससे चिन्ह होता है, बराबर। जो एम एस एक्सेल होता है ये वाला क्वेश्चन को बहुत लोग गलत करके आते हैं, क्या लिखते हैं उसको प्लस कर देते हैं, ये प्लस नहीं करना है आपको, क्या करना है, इक्वल करना है, ठीक है, इक्वल का मतलब बराबर होता है। एम एस एक्सेल का जो फार्मूला चिन्ह शुरुआत होता है वो बराबर का होता है। उसके बाद है एक्सीडेंटेड बी टी सी यानी कि B D C, B D C में कुल कितने कैरेक्टर निरूपित किए जाते हैं, तो आप सभी को पता है दो सौ छप्पन, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा दो सौ छप्पन।
एम एस एक्सेल एक प्रोग्राम होता है, डाटाबेस होता है, ठीक है। क्या होता है? डाटाबेस। एम एस डॉस में यानी कितने प्रकार के आदेश होते हैं तो आप सभी बताएंगे दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो। नोट कर लीजिएगा कितने प्रकार के होते हैं। एम एस डॉस में दो प्रकार के होते हैं। इसके बाद यह प्रोग्राम यानी कि यह प्रोसेसर मेमोरी एक अन्य इकाइयों से आपस में जोड़ती है, उसको डाटाबेस कहते हैं। यूजर प्रोग्राम क्या कहला जाता है? एक सोर्स कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? सोर्स कहलाता है। इसको नोट कर लीजिएगा, सोर्स कहलाता है। उसके बाद ईमेल का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। मैं जितने भी क्वेश्चन आप सभी के लाया हूँ, पचास क्वेश्चन लाया हूँ, वो पीएससी, यूपीएससी, एसएससी जितने भी एग्जाम हुए हैं विगत वर्षों में, वही क्वेश्चन आप सभी के लिए लाए हैं, ठीक है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाएं वीडियो पर और वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, वीडियो को एक लाइक करते हुए चलिएगा, लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। डब्ल्यू एल एल का होता क्या है? डब्ल्यू एल एल का फुल फॉर्म होता क्या है? तो वायरस इन लोकल लूप होता है, वायरस इन लोकल लूप। इसको याद कर लीजिएगा, क्या होता है? वायरस इन लोकल लूप होता है। एम एस पेंट में बनने वाली फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? बी एम पी होता है। क्या होता है? B M P. उसके बाद यूनिवेक क्या है? एक यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर होता है, ठीक है। फ्लॉपी डिस्क का उपयोग किया जाता है किसके लिए? सूचना के लिए। जो फ्लॉपी डिस्क का उपयोग होता है किसके लिए होता है? सूचना के लिए। सूचना को क्या करते हैं? स्टोर करते हैं। उसके बाद फ्लॉपी डिस्क का आविष्कार किसने किया है? तो एलान सोगाट ने किया है। इलेक्ट्रॉनिक एनालॉग कंप्यूटर का प्रयोग कब प्रारंभ हुआ था? 1950 में। इसको नोट कर लीजिएगा, 1950 में एग्जाम में आ सकता है। बेसिक भाषा का विकास किसने किया है? तो बिल गेट्स ने। बिल गेट्स ने, ठीक है। किसको क्या किया है? बिल गेट्स ने बेसिक भाषा का आविष्कार या विकास किया है। ब्लू जीन क्या है? एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, ब्लू जीन, ठीक है। ब्लू जीन एक सुपर कंप्यूटर है। क्या है? Super computer. कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को। कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद किसी प्रोग्राम को बंद करने के लिए किसी भी प्रयोग किया, किस किस का प्रयोग किया जाता है, यानी कि अल्ट प्लस ए फोर, ये आपको क्वेश्चन में करा दिया हूँ, पहले ही क्वेश्चन में पूछा गया, डबल रिपीट हो गया, ठीक है। उसके बाद प्रोसेसिंग का कार्य जिस डिवाइस में होता है उसको क्या कहते हैं? जो प्रोसेसिंग होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं। और किसी विंडो में कितने स्कॉलर का प्रयोग करते हैं? दो। ये अभी आपको क्वेश्चन बताइए, रिपीट होगा क्वेश्चन, ये वाला रिपीट हो चुका है और ये वाला भी रिपीट हो चुका है। देखिए, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ तो एग्जाम में रिपीट वाला क्वेश्चन आता ही आता है। पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रोटे क्या होता है? Portable document format. क्या होता है? Portable document format. संसार का प्रथम सुपर कंप्यूटर निर्माण किसने किया था? सीआरसी ने। सीआरसी ने, इसको याद कर लीजिएगा। सीआरसी है जो कि सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया था, वो भी क्या प्रथम, इसको नोट कर लीजिएगा, प्रथम।
बायोस का फुल फॉर्म होता है basic input output system. BIOS का जो फुल फॉर्म होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है। इनपुट आउटपुट डिवाइस दोनों क्या होता है, एक मॉडेम होता है। ये भी एग्जाम में जितने भी आप सभी के लिए क्वेश्चन लाए हैं, पचास पचास डेली क्लास कराया जा रहा है, पार्ट टू वीडियो है, ठीक है। इसमें आप सभी के लिए एग्जाम में आ सकता है, एसआई की भर्ती की एग्जाम में आ सकता है, hostel warden की तैयारी कर रहे हैं उसमें भी आ सकता है। तो hostel warden की बात करें तो देखिए hostel warden में, hostel warden में आपका computer का पचास नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें पच्चीस नंबर लाना अनिवार्य है। अगर आप पचास में पच्चीस नंबर नहीं लाते, ठीक है, तो आपका O M R sheet check नहीं किया जाएगा। चाहे आप गणित का पूरा बनाओ, चाहे hindi का पूरा बनाओ, चाहे english का बनाओ, या छत्तीसगढ़ का बनाओ, या भारत का बनाओ, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। जब तक आप computer में पच्चीस नंबर नहीं लाते आपका पेपर चेक नहीं किया जाएगा, आप फेल माने जाएंगे। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ डेली क्लासेस करने के लिए, ठीक है, डेली क्लासेस करने के लिए बिल्कुल वीडियो को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा कि सर हम जुड़ चुके हैं। क्या करेंगे आप कमेंट कीजिएगा लास्ट में कि सर हम इस वीडियो पर जुड़ चुके हैं। सभी के सभी बच्चों का कमेंट आना चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई भी बच्चा है जो छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं वो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, डेली क्लासेस करते रहिएगा। शाम शाम सात बजे computer की क्लास रहती है, ठीक है। आपका लास्ट क्वेश्चन है कि अल्टा विस्ता क्या होता है। जो अल्टा विस्ता होता है एक सर्च इंजन होता है, ठीक है। क्या होता है, एक सर्च इंजन होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पर कि कल की क्लास में कौन-कौन अटेंड किए हैं। तो सी जी पी एस सी वाले क्वेश्चन में बाईस लोगों ने अटेंड किया था, सी जी व्यापम में पंद्रह लोगों ने अटेंड किया था, सी जी व्यापम रिजल्ट उन लोगों का नौ लोगों का आया है, ठीक है। उसके बाद रिजल्ट देखते हैं कि बारह लोगों का और आठ लोगों का कमेंट आया हुआ है, ठीक है। इसके बाद देखिए नाम नहीं बताऊंगा मैं यहाँ पर, ठीक है, नाम बताने के लिए समय नहीं है। सामान्य ज्ञान के लिए, ठीक है, सामान्य ज्ञान के लिए आठ लोग आए थे, N C R T C G के लिए और अन्य जानकारी के लिए भी computer में देखिए, computer में ये अन्य जानकारी के चौबीस लोग आए थे, यानी कि hostel warden की डेली क्लासेस कराया जा रहा है, ठीक है। hostel warden की एसआई भर्ती की एग्जाम आपका छः नवंबर को है कि कब है, छः नवंबर को है। अगर दोनों की तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोड की जाती है। शाम सात बजे आपका computer की क्लास रहेगी, उसके बाद शाम आठ बजे, ठीक है, शाम आठ बजे आपका छत्तीसगढ़ जीके रहेगा। जो लोग तैयारी करना चाहते हैं तो एक बार वीडियो में जुड़ चुके हैं तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा कि यस सर हम जुड़ चुके हैं, ठीक है। आज के लिए।